गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. क्या आपके पेट का दर्द जो आपको अचानक हुआ ये gall bladder stone का पेन हो सकता है? क्या ये दर्द gall bladder stone का दर्द है? ये आप कैसे पहचानें? ये बात सही है कि जो गॉल ब्लैडर का जो अटैक आता है स्टोन का, वो खाने के कुछ देर बाद आता है। ये बात सही है कि आपको आधी रात में जमा, जगा सकता है, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत आसान नहीं होता है आपको ये पहचानना कि ये किस चीज का दर्द है, ये gall bladder stone का पेन है या कोई और चीज है। इसलिए कि यहां से लगा के नीचे तक आपके पेट के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स बैठे हुए होते हैं, तो आपके लिए आसान नहीं होता, आपके डॉक्टर्स के लिए आसान नहीं होता ये पहचानना कि ये जो दर्द है ये स्टोन ही का पेन है या कुछ और है। नो, जरा गॉल ब्लैडर को ध्यान से देखिए। एक छोटा सा ऑर्गन है पियर शेप, जो आपकी दाईं तरफ की पसली के नीचे होता है। ये बिल्कुल बात सही है कि this is the most common reason कि इसमें स्टोन बनते हैं तो दर्द आता है। अगर हम ध्यान से देखें तो अकेले यूनाइटेड स्टेट्स में पर ईयर दो लाख लोगों को gall bladder stone का पेन आता है। ये इतना इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या क्लू है जिससे आप पहचान पाएंगे कि ये दर्द gall bladder stone का है या किसी और का है? जरा एक बेसिक जो फिजियोलॉजी है उसको समझिए। जो गॉल ब्लैडर है बहुत छोटा सा ऑर्गन है, लीवर के नीचे होता है। ये कॉस्टल मार्जिन जो इस तरह की जो पसली है इसके अंदर होता है। इसका काम इतना है कि ये बाइल जो आपका लीवर बनाता है इसको स्टोर करता है। जो लीवर है वो बाइल बनाता है, वो बाइल नीचे भेजता है, वो भेजता है तो गॉल ब्लैडर के अंदर आता है और गॉल ब्लैडर के अंदर आकर ये स्टोर होता है और थोड़ा सा कंसंट्रेट होता है। और बाइल का काम यह है कि जो आप खाना खाते हैं उसमें जो फैट होता है उसको डाइजेस्ट करने का काम करता है। आपने खाना खाया, उसमें फैट है, उसको डाइजेस्ट करने के लिए गॉल ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट होगा और बाइल बाइल डक्ट के थ्रू होता हुआ आपके इंटेस्टीन में आएगा, और आपके इंटेस्टीन में आएगा तो आपने जो खाना खाया उससे मिक्स होगा और आपका जो फैट है उसको डाइजेस्ट करने में मदद करेगा। जो बाइल है उसमें बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं, बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं। अगर जो ने इनका जो बैलेंस है वो गड़बड़ हुआ, जो कंपोनेंट्स हैं वो इंबैलेंस हुए तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। इन द सेंस कि अगर कंपोनेंट गड़बड़ हुए, एक कंपोनेंट ज्यादा है, एक कंपोनेंट कम है, तो जो बाइल है वो वास्तव में हार्डन होने लगता है, थिक होने लगता है। अगर ऐसा होगा तो कुछ प्रिसिपिटेट होने लगेगा और छोटे-छोटे स्टोन्स बनना चालू हो जाते हैं। ये स्टोन्स तीनों हो सकते हैं, ये कोलेस्ट्रॉल स्टोन हो सकते हैं, ये पिगमेंट स्टोन हो सकते हैं, ये मिक्स्ड स्टोन हो सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मोस्ट ऑफ द पीपल उनको गॉल ब्लैडर में स्टोन हो भी जाते हैं तो उन्हें पता ही नहीं लगता है, क्योंकि गॉल ब्लैडर में जो स्टोन है वो साइलेंटली पड़े रहते हैं जब तक कि उन्हें दर्द नहीं उठाया तब तक तो आपको पता भी नहीं लगता है कि आपके गॉल ब्लैडर में स्टोन है। जब गॉल ब्लैडर का स्टोन का अटैक कब आता है? जब आपने कुछ खाया और आपका गॉल ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट करता है बाइल को बाहर भेजने के लिए, और जब वो बाइल बाहर भेजता है तो उसके साथ में एक स्टोन उछलकर जाके जो गॉल ब्लैडर का मुंह है या सिस्टिक डक्ट है उसमें जाके फंस जाता है। जैसे ही स्टोन वहां से उछला, वहां जाके फंसा, तो जो पित्त की थैली या गॉल ब्लैडर है उसका बाहर का रास्ता बंद हो गया। जैसे ही बाहर का रास्ता बंद होता है, इन आपको अटैक आता है, आपको दर्द आता है। इन ये दर्द यूजुअली बहुत सीवियर होता है। ये इस तरफ होगा, दाईं तरफ होगा, ये कभी-कभी ऊपर महसूस होता है, कभी इधर भी महसूस होता है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये जो दर्द है ये आपको जीईआरडी या हार्ट बर्न से कंफ्यूज कर सकता है, ये पेप्टिक Ulcer से कंफ्यूज कर सकता है, वास्तव में ये हार्ट अटैक से कंफ्यूज कर सकता है। लेकिन कुछ साइंस ऐसे हैं कि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप खुद पहचान पाएंगे कि ये गॉल ब्लैडर स्टोन के अटैक का I mean दर्द है या गॉल ब्लैडर स्टोन का अटैक है। नंबर वन, ये जो भी दर्द उठेगा मोस्टली दाईं तरफ इस तरफ होगा, ये यहां से पीछे जाएगा, रेडिएट बैक की तरफ होगा। कभी-कभी ये रेडिएट होता है तो इस कंधे में आता है, कभी-कभी ये रेडिएट होकर यहां आ जाता है। इसका मतलब यहां दर्द आया, पीछे गया, इस कंधे में गया और ऊपर की तरफ यहां तक आया। अगर ये इसका पूरा का पूरा एरिया है पेन का, तो मान के चलिए कि ये गॉल ब्लैडर का पेन है। ये जब भी दर्द आएगा, नंबर दो, ये हमेशा खाने के आधा पौन घंटे के बाद आएगा। जब भी आपने बहुत ऑयली मील खाया है, फैटी मील खाया है या लार्ज मील खाया है, उसके आधे से पौन घंटे के बाद आएगा। तो अगर ये पेन आपका मील से रिलेटेड है तो मान के चलिए कि गॉल ब्लैडर का पेन है। अगर ये आपको रात में बारह बजे के आसपास उठता है, यानी खाने के डेढ़ घंटे बाद उठता है जब आप नींद में हैं, तो इस तरह का जो दर्द है वो अचानक आ सकता है, जो यहां आया, ऊपर आया, पीछे की तरफ गया, मिडनाइट में आया, तो पॉसिबिलिटी इस चीज की है कि ये गॉल ब्लैडर का पेन है। तो बारह बजे रात में इस तरह के उठने वाले जो पेन है वो अक्सर गॉल ब्लैडर के पेन होते हैं। And consistency in the symptom, अगर आपको पांच बार दर्द उठा है तो आप बिल्कुल इसको खुली आंख से देख सकते हैं कि हर बार यही दर्द आया, सिमिलर दर्द आया, सिमिलर लोकेशन थी, सिमिलर कैरेक्टर था, सिमिलर इंटेंसिटी थी, यानी लोकेशन वही थी, दर्द वही था, उसका कैरेक्टर वही था, आप उसको पहचान पाएंगे। तो अगर उसका बिल्कुल कंसिस्टेंसी है सिम्टम में तो आप उसको पहचान पाएंगे कि ये दर्द जो है वो गॉल ब्लैडर स्टोन का पेन है। इसका मतलब यह है कि दर्द का ऊपर की तरफ आना, दर्द का खाने से रिलेशनशिप होना, जो दर्द है उसका आधी रात में आना, यानी हर बार का दर्द एक जैसा होना, ये जो चार चीजें हैं ये हमेशा अगर आप खुली आंख से देखेंगे आप खुद पहचान पाएंगे कि आपका गॉल ब्लैडर प्रॉब्लम में है। इसके अलावा जब भी दर्द आएगा, जी मिचलाएगा, उल्टी होगी, कभी कभार फीवर आएगा। लेकिन इस तरह का जो दर्द है वो कंफ्यूजन पैदा कहां करता है? पेप्टिक Ulcer के पेन से करता है, जीईआरडी या खाने की नली की प्रॉब्लम से कंफ्यूज करता है, पेनक्रियाटाइटिस एक बीमारी होती है उससे कंफ्यूज करता है, कभी कभार इधर का दर्द इनफैक्ट किडनी स्टोन से कंफ्यूज कर जाता है। लेकिन सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है कि दर्द कभी इतना तेज होता है, मिड चेस्ट में होता है कि हार्ट अटैक से या Angina से कंफ्यूज हो जाता है।
कभी नीचे का अपेंडिकुलर पेन या लिवर में फोड़ा, ये दो दर्द भी इससे कंफ्यूज कर सक-, करते हैं। लेकिन Ulcer पेन, Angina का पेन, पेनक्रियाटाइटिस का पेन, ये तीन पेन ऐसे हैं जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन पैदा करते हैं gall bladder stone के पेन के साथ में। नाउ क्या होगा अगर अटैक आया है तो? अगर ये दर्द आया तो मोस्ट ऑफ द टाइम बिना किसी उसके अपने आप ही धीरे-धीरे सबसाइड हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो इट इज क्वाइट पॉसिबल कि आपको मुंह से कुछ पेन किलर लेने की जरूरत पड़े तो उससे सबसाइड हो जाएगा। लेकिन कभी ऐसा होता है कि इसके चलते गॉल ब्लैडर में इंफेक्शन हुआ और मॉडरेट इंटेंसिटी का हुआ तो इट इज पॉसिबल कि आपको पेन किलर भी लेना पड़े एंड आपको कुछ एंटीबायोटिक भी लेना पड़े, लेकिन पांच सात दिन में अपने आप ये सेटल हो जाता है। This is the most common I mean observation जो gall bladder stone के अटैक में आता है। लेकिन अगर अटैक ज्यादा है, अटैक तेज है, तो आपको हॉस्पिटल की जरूरत पड़ सकती है, आपको इंट्रावेनस फ्लूइड की जरूरत पड़ सकती है, आपको इंट्रावेनस एंटीबायोटिक की जरूरत पड़ सकती है, आपको इन्वेस्टिगेशंस की जरूरत पड़ सकती है, including blood investigation and ultrasound, CT scan, whatever is needed. Now अगर अटैक ट्रीटमेंट से सबसाइड हो जाता है, जो मैंने आपसे कहा, तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। अटैक सबसाइड हो गया, करीब करीब दो हफ्ते, तीन हफ्ते, चार हफ्ते के बाद जैसा आपके डॉक्टर कहें आपको गॉल ब्लैडर को ऑपरेट करा के निकलवाने की जरूरत है, नहीं तो ये अटैक बार बार आएंगे। लेकिन कभी ऐसा भी हो जाता है कि अटैक मेडिसिन सबसाइड ही नहीं होता है, इन गॉल ब्लैडर में पस पड़ने का डर रहता है जिसे एम्पाइमा कहते हैं। अगर ऐसी स्थिति है तो डॉक्टर्स को कभी-कभी ये निर्णय लेना पड़ता है कि अभी आपकी जो ऑपरेशन करवाना पड़ेगा, इन गॉल ब्लैडर को हटवाना पड़ेगा। नाउ कभी लोगों को ऐसा लगता है कि ऐसे कैसे, अगर हम गॉल ब्लैडर निकलवा देंगे तो फिर हमारे डाइजेशन का क्या होगा? कुछ नहीं होगा। इन द सेंस कि जो बाइल डक्ट है वो कंपनसेट कर देती है, जो बाइल डक्ट है वो पार्शियली जो बाइल है उसको स्टोर करने का काम करती है। एंड आप गॉल ब्लैडर निकलवा लें, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, आपको कुछ भी पता नहीं लगता। ये बात बिल्कुल सही है कि हमारी बॉडी के अंदर जो गॉल ब्लैडर है वो वाइटल ऑर्गन नहीं है। वाइटल जो ऑर्गन है या इस ऑर्गन का कोई इसेंशियल काम नहीं है हमारी बॉडी में, तो अगर गॉल ब्लैडर निकाला जाए आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको कुछ भी पता नहीं लगेगा। तो इसलिए कि गॉल ब्लैडर निकालने से मेरा डाइजेशन गड़बड़ होगा, मैं फैट नहीं खा पाऊंगा, मैं जो ना मेरा डाइजेशन पुअर हो जाएगा, ये सब भ्रम है, मिथ्या है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। तो सही बात यह है कि गॉल ब्लैडर स्टोन का जो पेन है, आप अगर खुली आंख से देखेंगे तो इन चार चीजों को देखें तो आप खुद समझ पाएंगे कि यह दर्द यहां आता है, यहां आता है, यहां तक जाता है। मोस्टली खाने के तीस मिनट पैंतालीस मिनट बाद आता है, मोस्टली आधी रात में आता है, और जितने बार आता है उसका कैरेक्टर हमेशा एक जैसा होता है। अगर इन चार चीजों को आप समझ लेंगे तो आप खुद डायग्नोज कर पाएंगे कि आपका जो पेन है वो गॉल ब्लैडर स्टोन का पेन है। बाद, बाद में जो इन्वेस्टिगेशन है उसको कंफर्म करेंगे, लेकिन आप उन सब डर से बाहर हो जाएंगे कि हार्ट अटैक का दर्द तो नहीं है, पेनक्रियाटाइटिस का दर्द तो नहीं है, Ulcer का दर्द तो नहीं है, इनसे आप अलग हो जाएंगे। तो जो गॉल ब्लैडर स्टोन का पेन है उसको खुद कैसे पहचानें?
इसको समझने में अगर आप इस वीडियो को महत्वपूर्ण समझते हैं जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.